दोस्तों, Bihar में एक वीडियो काफी चर्चा में है, वो वीडियो है Manish Kashyap की। जी हाँ दोस्तों, पेशी के दौरान Manish Kashyap ने अपना आपा यानी मानसिक संतुलन खो दिया और जोर जोर से पागल कुत्तों की तरह चिल्लाने लगा। दोस्तों, यह क्रिया लगभग घंटों तक सड़कों पे चलती रही। दोस्तों, हम आमतौर पे देखते हैं कि किसी भी पेशेवर अपराधी को, किसी भी मुजरिम को मीडिया के सामने या कैमरे के सामने इतने ज़्यादा समय नहीं दिया जाता बोलने के लिए, लेकिन अब किसकी छत्र छाया में, किसकी सहयोग से यह घंटों तक Bihar के उप मुख्यमंत्री यानी डिप्टी सीएम Tejasvi Yadav को अपशब्द बोलता रहा और पुलिस वाले तमाशा देखते रहे। अब ये तो जांच की विषय है, जांच होने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि यह चड्ढी गैंग का एक कुत्ता है जो चड्ढी गैंग के लिए काम करता है। दोस्तों, ये हमेशा की तरह फिर Tejasvi Yadav को टारगेट करते हुए कहा कि मैं चारा चोर का बेटा नहीं हूं, मैं एक फौजी का बेटा हूं और मैं डरने वाला नहीं हूं। दोस्तों, ये हमेशा ये हमेशा एक बात का जिक्र करता रहता है कि हमारे दादा फौजी में थे और चीन से युद्ध भी लड़े थे, हमारे पिताजी आज भी फौजी में हैं, यानी हमारा बाप आज भी फौजी में है और एक बार पाकिस्तान से युद्ध भी लड़ चुके हैं। दोस्तों, घबराओ मत, आज मैं इसकी सारी हेकड़ी उतारने वाला हूं क्योंकि आज मैं इसकी सारी जन्म कुंडली लेकर बैठा हूं, ठीक है। और मैं बता दूंगा कि यह कितना दोगला है, यानी इसका दोगलापन आज मैं उतारने वाला हूं, ठीक है। दोस्तों, यह कहता है कि हमारे बाप जो थे आज भी फौजी में हैं और पाकिस्तान से एक बार युद्ध भी लड़ चुके हैं। दोस्तों, जब हम इतिहास का जिक्र करते हैं तब हमें पता चलता है कि भारत का युद्ध पाकिस्तान के साथ उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, यानी नाइनटीन सेवेंटी वन में, ठीक है। उसके बाद कभी युद्ध नहीं हुआ अब तक। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में युद्ध हुआ और दो हज़ार तेईस तक, बीच में अगर तुलना देखे जाए तो लगभग बावन साल हो गए। और इसका पिता अगर फौज में भर्ती हुआ होगा तो लगभग अठारह साल का तरह रहा ही होगा, हैं? बच्चों को तो भर्ती करते नहीं है आर्मी में, तो अठारह वो धलो और बावन है, लगभग सत्तर साल, ठीक है। लेकिन ये कहता है कि आज भी इसके पिता फौजी में हैं, तो सत्तर साल तो कोई फौजी नहीं बनता है, यानी फौज में काम नहीं करता है, लगभग साठ या पैंसठ साल के बाद वो रिटायर हो जाता है। तो यानी यहाँ इसका दोगलापन है। अब पता नहीं ये फौजी का बेटा है या फिर किसी फर्जी नाजायज़ की औलाद है, ठीक है। अब इसका और अगला वाला जिक्र करते हैं। लोग दोस्तों, आप सभी लोगों को हमेशा लगता है कि Manish Kashyap अपराधी नहीं है, बल्कि इसको अपराधी बना दिया गया है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह जन्मजात अपराधी है, क्योंकि यह जिस स्कूल में पढ़ता था उस स्कूल के हेडमास्टर से इसने मारपीट किया था, क्योंकि वो ओबीसी था। दो हज़ार सत्रह में इसने गांधी जी के बारे में अपशब्द का प्रयोग किया था। गांधी को कहा था कि मैं गांधी के मौत पर मातम नहीं मनाता, खुशियां मनाता हूं, मैं गांधी को कुछ नहीं मानता।
और इसके अंदर सामंतवादी सोच और धार्मिक कट्टरता इतनी भरी हुई है कि इसने बेतिया के एक चर्च में लगी किंग एडवर्ड की मूर्ति को तोड़ दिया था। खैर उस समय इसको पुलिस पकड़ के भी ले गई थी। और 2019 में पटना में कश्मीर के गरीब कपड़ा बेचने वाले मजदूर एवं व्यापारियों से इसने मारपीट किया था। उनके कपड़े को उठाकर सड़कों पर फेंक दिया क्योंकि वो मुसलमान थे। 2021 में इसने एक बैंक मैनेजर से मारपीट किया था। दोस्तों, बेतिया में इसके ऊपर सात एफआईआर दर्ज हैं। पूरे Bihar की बात करूं तो चौदह एफआईआर दर्ज हैं और दो चार राज्यों की बात करूं तो दो चार राज्यों की मिला के इसके ऊपर तीस से ज़्यादा मुकदमे दर्ज हैं। अब आपको पता हो गया होगा कि Manish Kashyap जन्मजात अपराधी है, इसे किसी ने बनाया नहीं है। और क्योंकि ये चड्ढी गैंग का आदमी है तो चड्ढी गैंग वाले कितने बड़े अपराधी होते हैं आप सभी जानते हो।